उत्तर प्रदेश के अंदर yogi adityanath के खिलाफ बड़ी साजिश की जा रही है। जानकारी के लिए बता दें कि अयोध्या में yogi adityanath के खिलाफ इतनी बड़ी साजिश हो रही है कि लखनऊ से लेकर Dubai तक इस साजिश की बात चल रही है। अयोध्या में ऐसा क्या हो गया जहां एनएसजी कमांडो जब योगी ने तैनात कर दिए, उसके बाद भी योगी के खिलाफ ही साजिश हो रही है। अब ये साजिश क्या अयोध्या में रहने वाले लोग कर रहे हैं या फिर विपक्ष कर रहा है, ये आपको इस रिपोर्ट में पता चलेगा। देखिए ये रिपोर्ट। कौन है वो ठेकेदार जो बना रहा था योगी सरकार के खिलाफ बड़ा प्लान? अयोध्या की जेल में बंद मोइद के भी उड़ गए होश जब सुना शहर में हो गया बड़ा खेल। दिल्ली से Dubai तक चली खबर, अमेरिका से ब्रिटेन तक छिड़ी चर्चा, ये कैसे हो गया? क्या yogi adityanath के देश में कुछ ऐसा प्लान बन रहा है जिसकी भनक किसी को नहीं है? क्या यूपी में कुछ ऐसा होने जा रहा है जिसकी जानकारी लखनऊ तक ठीक से नहीं पहुंच पा रही? कुछ घटना इस ओर इशारा करती हैं जिन्हें देखकर आपको भी लगेगा कि कुछ तो गड़बड़ है। आखिर जिस अयोध्या से bjp को अपना अस्तित्व हासिल हुआ, उसी अयोध्या में क्या bjp को सत्ता से दूर करने की साजिश हो रही है? क्या पहला प्लान सफल हो चुका है? बीते तीन महीने में राम जन्मभूमि अयोध्या से ऐसी खबरें सामने आई जिसने सीधा-सीधा योगी पर सवाल खड़े कर दिए और विपक्ष ने इस पर खूब सवाल उठाए। सबसे पहले चार जून को bjp अयोध्या हार जाती है, यानी फैजाबाद लोकसभा सीट पर उसकी हार होती है। उसके बाद जैसे ही बारिश का मौसम आता है, राम मंदिर के गर्भगृह में पानी घुसने की बात सामने आती है। वहां के मुख्य पुजारी ये आरोप लगाते हैं। दिल्ली से लेकर Dubai तक और अमेरिका से लेकर ब्रिटेन तक इस बात की चर्चा होने लगती है कि मंदिर निर्माण में जल्दबाजी की वजह से वाटर प्रूफिंग का काम ठीक से नहीं हो पाया। पर बाद में सच्चाई कुछ और सामने आती है। कुछ लोग कहते हैं कि राम मंदिर निर्माण पर सवाल उठाकर कुछ लोगों का मकसद सीधा मोदी और योगी पर सवाल उठाना था, पर यह सवाल जैसे तैसे खत्म हुआ। उसके बाद खबर आती है लाइट चोरी की। ऐसी जानकारी सामने आती है कि अयोध्या के विकास प्राधिकरण ने ठेके के तहत फर्म यश एंटरप्राइजेज और कृष्णा ऑटोमोबाइल्स को टेंडर दिया था, जिसके तहत रामपथ के पेड़ों पर 6400 बैम्बू लाइट और भक्ति पथ पर छियानवे गोबो प्रोजेक्टर लाइट लगनी थी, जिनकी कीमत करीब 50 लाख थी। कुछ दिन पहले ये खबर सामने आती है कि ये लाइटें चोरी हो गईं। फर्म के प्रतिनिधि शेखर शर्मा कहते हैं कि 19 मार्च तक सभी लाइटें लग गई थी।
लेकिन 9 मई को निरीक्षण के बाद ये पता लगा कि कुछ लाइट गायब हैं। सवाल तब उठे जब अगस्त के महीने में इसका मुकदमा दर्ज हुआ। योगी सरकार का दिमाग भी इस बात पर हिल गया, जहां की सुरक्षा में हमने एनएसजी कमांडो उतारे हैं, जहां एक पत्ता भी ऐसे नहीं हिल सकता, वहां इतना बड़ा खेल कैसे हो गया। यूपी पुलिस जांच करती है और उसके बाद cm yogi जो बयान देते हैं उसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। cm yogi कहते हैं वो लाइटें कभी लगी ही नहीं। उन्होंने कहा अयोध्या में धर्मपथ और रामपथ पर लाइट चोरी यानी कि अयोध्या की जनता और अयोध्या वासियों को कटघरे में खड़ा करने का प्रयास ये विपक्षी दल के लोग करते हैं। उन्होंने कहा कि सच्चाई ये थी कि वेंडर को मार्च तक स्ट्रीट लाइट लगानी थी, चुनाव के कारण नहीं लगाई गई। बाद में विपक्षी दलों के साथ मिलकर इसने साजिश रची कि पैसा निकाल सके, नहीं हो पाया तो उसने ई कंप्लेन कर दी, लेकिन अब वेंडर ही शिकंजे में आ गया है और अब उनके आकाओं को भी शिकंजे में लेंगे। अब उस ठेकेदार का आका कौन है जो अयोध्या के बहाने योगी की छवि को खराब करने की कोशिश करना चाहता था, उसकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है। क्योंकि ये पहली बार नहीं हुआ, बल्कि cm yogi तो ये तक कहते हैं कि जिन लोगों को अयोध्या का ये विकास अच्छा नहीं लगता, उन लोगों ने सोशल मीडिया हैंडल का उपयोग कर दुष्प्रचार करना शुरू कर दिया। आपका क्या कहना है इस खबर पर, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ऐसी ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहें apna uttar pradesh.